अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हमने फ़ीसदी किसे कहते हैं ये सीख लिया है। अब हम फ़ीसदी से मुतालिक एक और मिसाल हल करेंगे। हमें पता है कि गर्मियों में हमें पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत हो जाती है, इसलिए बहुत से मकामात पर तालाब बनाए जाते हैं। इसी से मुतालिक हम फ़ीसदी की एक मिसाल हल करेंगे। जलगांव तालुके के शिरसोली गांव में 200 आबपाशी के तालाब और बोरनार गांव में 300 आबपाशी के तालाब बनाना तय किया गया। इनमें से मई महीने के आखिर में शिरसोली गांव में 120 तालाबों का काम मुकम्मल हुआ, जबकि बोरनार में एक सौ पैंसठ तालाबों का काम मुकम्मल हुआ। तो बताइए किस गांव में तालाबों का काम मुकम्मल होने की निस्बत ज़्यादा है? इस सवाल का जवाब मालूम करने के लिए हम आबपाशी के तालाबों का फ़ीसदी मालूम करके मवाजना करेंगे कि किस गांव में ज़्यादा फ़ीसद तालाब का काम मुकम्मल हुआ। फ़र्ज़ कीजिए कि शिरसोली में ए परसेंट तालाबों का काम मुकम्मल हो गया और बोरनार में बी परसेंट तालाबों का काम मुकम्मल हुआ। मुकम्मल होने वाले तालाबों की तादाद मतलूबा तालाबों की तादाद की निस्बतों पर हम गौर करेंगे। इन निस्बतों को दो अलग अलग सूरतों में लिखकर मसावात हासिल करेंगे और इन्हें हल करें। पहले शिरसोली गांव के तालाबों का तनासुब हम देखेंगे। ए बटे सौ बराबर एक सौ बीस बटे दो सौ। दो सौ में से एक सौ बीस तालाब मुकम्मल हो चुके थे, इसलिए ए बटे सौ ज़रब सौ और एक सौ बीस बटे दो सौ ज़रब सौ। फ़ीसदी मालूम करने का तरीका यही है कि दोनों जानिब हम सौ से ज़रब देंगे। इसको हल करेंगे, सौ और सौ कट हो जाएंगे और इसको इधर सिर्फ ए बचेगा और यहाँ दाहिने तरफ सौ और दो सौ तकसीम ज़रब होकर ऊपर सिर्फ साठ बचेंगे, यानी ए शिरसोली गांव में साठ परसेंट काम मुकम्मल हुआ। जबकि बोरनार गांव के तालाबों का हम तनासुब देखें तो बी बटे सौ बराबर एक सौ पैंसठ बटे तीन सौ। दोनों जानिब सौ से ज़रब देंगे। इस तरह से हमें मसावात हासिल होंगी और हम देखेंगे कि बी बराबर हमें पचपन जवाब हासिल होगा, यानी बोरनार में पचपन परसेंट काम मुकम्मल हुआ और शिरसोली गांव में साठ परसेंट काम मुकम्मल हुआ, इसलिए शिरसोली गांव में मुकम्मल होने वाले तालाबों का तनासुब ज़्यादा है। अल्लाह हाफिज़।